पहला क्वेश्चन हमारा है कि उच्चतम न्यायालय के पहले न्यायाधीश का नाम बताइए जिसने जिसके खिलाफ जो है स्वतंत्र भारत में संसद में महाभियोग प्रस्ताव पेश किया गया था। मतलब कि ऐसा उच्चतम न्यायालय का ऐसा कौन सा न्यायाधीश था जिसके खिलाफ महाभियोग प्रस्ताव पारित किया गया था, वो भी स्वतंत्र भारत का, अर्थात आज़ादी के बाद। तो वो हमारे जो हैं वो जस्टिस राम स्वामी हैं। ठीक, जस्टिस राम स्वामी जो थे इनके खिलाफ जो है महाभियोग पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि मार्च 2019 में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और इंटरनेट एवं मोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने आम चुनाव 2019 के लिए भारत के निर्वाचन आयोग को क्या पेश किया था? तो भारत के निर्वाचन आयोग को स्वैच्छिक आचार संहिता को पेश किया था। कब? 2019 के चुनाव के लिए। अगला क्वेश्चन कि भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद सामान, समान नागरिक संहिता से संबंधित है? तो देखिए अनुच्छेद 44 जो है ये हमारा समान नागरिक संहिता से संबंधित है। इसके विषय में हम डिस्कस करेंगे। तो इसका जब पोस्टमार्टम करते हैं तो क्या मिलेगा? देखिए पोस्टमार्टम करने पर यह है कि अनुच्छेद 44 एक समान नागरिक संहिता से संबंधित है। अब अनुच्छेद 44 हमारा नीति निर्देशक तत्व में है। ठीक, अनुच्छेद 44 जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत इसका उल्लेख किया गया है। उसके बाद फिर देखिए अनुच्छेद 44 का कहना है कि राज्य के नागरिक के लिए पूरे भारत में एक समान नागरिक संहिता को सुरक्षित करने का प्रयास करेगा। कौन करेगा? राज्य करेगा। किसके लिए? नागरिकों के लिए। फिर अगला है कि दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम बताइए। तो दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री जो हैं वो हैं श्रीमावो भंडारनायके। और इनके विषय में अगर हम देखें तो देखिए श्रीमावो भंडारनायके जो है एक श्रीलंकाई राजनेता थी, मतलब ये श्रीलंका की जो है पहली महिला प्रधानमंत्री थी और आधुनिक इतिहास में दुनिया की पहली गैर वंशानुगत महिला प्रमुख सरकार बनी थी। और कब बनी थी? 1960 में उन्हें श्रीलंका का प्रधानमंत्री चुना गया था और उन्होंने तीन बार 1960 से पैंसठ, फिर 70 से 77 और फिर 94 से 2000 तक देश के प्रधानमंत्री के रूप में सेवा दी थी। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियां, भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियों का विचार कहाँ से लिया गया है? तो देखिए हमारा संविधान जो है उधार का एक थैला है, जहाँ पे हर हर देश से जो है कुछ ना कुछ लिया गया था। तो ये जो है भारतीय संविधान अवशिष्ट शक्तियों का एक थैला है, ये हमारा कनाडा से लिया गया था। कहाँ से लिया गया था? ये हमारा कनाडा से लिया गया था। इसके विषय में अगर हम चर्चा करें तो देखिए कनाडा से क्या-क्या लिया गया था। तो कनाडा एक मजबूत केंद्र के साथ संघ, यानी कि कनाडा से जो हमारा मतलब कि एक राज्य है, जैसे मतलब कि संघ की शक्तियाँ, ज़्यादा मजबूत रहेंगी, वो चीज़ जो है ये हमारी कनाडा से ली गई है। फिर केंद्र में अवशिष्ट शक्तियों का निहित होना, मतलब सारी शक्तियाँ केंद्र में निहित होंगी और केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति, सर्वोच्च न्यायालय का सलाहकार क्षेत्राधिकार, ये सब जो है कनाडा से लिया गया है। फिर अगला क्वेश्चन कि वर्ष 1978 में कौन से संशोधन ने संपत्ति के अधिग्रहण, धारण और निपटान के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में समाप्त कर दिया? मतलब संपत्ति का अधिकार जो था इसको समाप्त कर दिया किस संविधान संशोधन से? तो वो हमारा था चौवालीसवां संविधान संशोधन। फिर अगला देखिए, भारत के किस भाग में केंद्र राज्य संबंध का उल्लेख किया गया है? तो जो हमारा भाग 11 है, भाग 11 जो है अनुच्छेद 245 से 255, इसमें जो है हमारा संघ राज्य क्षेत्र का या केंद्र राज्य संबंध का उल्लेख किया गया है। आगे देखिए, इसके विषय में देख लीजिए कि अनुच्छेद 11 जो है of the Indian constitution are centre state relation, मतलब कि जो अनुच्छेद भाग 11 है अनुच्छेद 245 से 255 तक, इसमें जो है संघ राज्य के संबंधों का वर्णन किया गया है। The centre state relations are divided into three part, मतलब केंद्र और राज्य के बीच में जो संबंध है इसको तीन भागों में डिवाइड किया गया है। कौन कौन सा? लेजिस्लेटिव रिलेशन जो हमारा है वो 245 से 255 है, एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन ये हमारा 256 से दो है, और फाइनेंशियल यानी वित्तीय जो रिलेशन है वो दो सौ अड़सठ से दो सौ तिरानवे के बीच में है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद सभी नागरिकों के लिए समान न्याय और मुक्ति कानून की सहायता को बढ़ावा देता है? तो जो हमारा अनुच्छेद उनतालीस ए है ये सभी के लिए समान न्याय प्रक्रिया बताता है कि सभी के लिए कानून समान है और सभी के लिए न्याय समान होगा। जैसे अगर पोस्टमार्टम करें इसका तो क्या हो जाएगा कि अनुच्छेद उनतालीस ए सभी नागरिकों के लिए सम्मान, समान न्याय और मुक्त कानून की व्यवस्था को बढ़ावा देता है। फिर अनुच्छेद 32 जो है संवैधानिक उपचारों के बारे में बताता है। तो अनुच्छेद 32 को ही जो है अनुच्छेद 32 क्या बताता है? संवैधानिक उपचारों के बारे में। उसी तरह अनुच्छेद 43 ए बताता है हमारा भारत के संविधान का अनुच्छेद 43 ए उपयोगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी से संबंधित है। वहीं 48 ए की बात करें तो पर्यावरण की सुरक्षा और सुधार और वन्य वनों और वन्य जीव सुरक्षा के से संबंधित है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि भारत के संविधान का अनुच्छेद कौन सा है जो चुनाव आयोग को संसद और राज्य विधान सभाओं के चुनाव की निगरानी की शक्ति देता है? तो जो हमारा जो है अनुच्छेद 324 है, ये हमारा जो है निर्वाचन आयोग से संबंधित है। और आगे अगर इसके विषय में चर्चा करें तो अगला क्वेश्चन क्या है कि लोकसभा में नामित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? मतलब राष्ट्रपति लोकसभा में दो सदस्यों को मनोनीत कर सकता है जो कि क्या है, एंग्लो इंडियन हो। ठीक, तो अगला क्वेश्चन है कि दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा के सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित मुद्दों पर निर्णय कौन लेता है? तो जो दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा के सदस्यों की योग्यता है कि उनकी योग्यता कैसी है कैसी नहीं या अयोग्य हैं, तो उसका जो निर्णय लेता है वो अध्यक्ष लेता है, लोकसभा अध्यक्ष लेगा। ठीक, अगला देखिए, एक ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधि का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? तो जो ग्राम पंचायत होती है इसका जो है कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। वहीं आगे हम देखें तो ग्राम पंचायत के विषय में देखिए, एक ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। पंचायत राज प्रणाली देश भर में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से पेश किया गया था। मतलब अनुच्छेद तिहत्तर और चौहत्तर में पंचायत राज प्रणाली को शुरू किया गया था। पंचायती राज संस्थानों के चुनाव अनुच्छेद 243 के तहत गठित राज्य चुनाव आयोग द्वारा किए जाते हैं। वहीं अगली आगे बात करें तो भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग के प्रावधान के बारे में बताता है? तो जो अनुच्छेद इकसठ है हमारा, ये महा जो है राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग को प्रस्तुत करता है। वहीं और आर्टिकल देखें तो अनुच्छेद चौ चौवन जो है इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट मतलब राष्ट्रपति के चुनाव को अनुच्छेद चौवन बताता है। वहीं अनुच्छेद इक्यावन promotion of international peace and security मतलब राष्ट्रीय सुरक्षा और शांति के बारे में जो है अनुच्छेद इक्यावन बताता है। वहीं जो है उप राष्ट्रपति के विषय में हमारा अनुच्छेद तिरसठ बताता है और अनुच्छेद इकसठ बताता है कि राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग की प्रक्रिया क्या है। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में पहली बार किस वर्ष में संशोधन किया गया था? तो सबसे पहले संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। और क्यों किया गया था उसको देखिए कि प्रथम संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। इसमें बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के दुरुपयोग, जमींदारी उन्मूलन, कानून का वैधीकरण और समानता के अधिकार को अधिक स्पष्ट रूप से परिभाषित किया गया था। यह संशोधन तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने 10 मई उन्नीस सौ इक्यावन को पेश किया था, जिसे संसद ने 18 जून उन्नीस सौ इक्यावन को पारित किया था। अगला क्वेश्चन है कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद ये बताता है कि प्रत्येक भारतीय राज्य में एक राज्यपाल होगा? तो जो राज्यपाल के विषय में बताता है वो अनुच्छेद एक सौ तिरपन बताता है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा।
आगे देखिए कि अनुच्छेद एक सौ इक्यावन जो है वो कैग से संबंधित है और वहीं एक सौ बावन जो है वो डिफिनीशन ऑफ स्टेट यानी कि राज्य की परिभाषा बताता है, और अनुच्छेद एक सौ तिरपन हमारा मतलब गवर्नर ऑफ स्टेट यानी कि राज्य के राज्यपाल के विषय में बताता है, और आर्टिकल एक सौ चौवन जो है वो राज्यपाल की शक्तियों के विषय में बताता है। ठीक, आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसे लोकप्रिय कक्ष या पॉपुलर कक्ष कहा जाता है? तो जो हमारा लोकप्रिय सदन है वो हमारा जो है लोकसभा है, चाहे इसको लोकप्रिय सदन कहें चाहे जनता का सदन कहें, ठीक, तो ये चीज़ है। आगे देखिए, भारत में भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद एक नए राज्य के गठन का प्रावधान करता है? तो भाई सब जानते हैं कि हमारे जो राज्य मतलब कि हमारा जो संविधान है उसमें अनुच्छेद तीन में कहा है कि अगर सरकार चाहे तो नए राज्यों का गठन कर सकती है और एक साधारण बहुमत से जो है यह गठन होता है। आगे देखें कि इसके विषय में क्या है कि संघ का नाम और क्षेत्र, नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना, नए राज्यों का गठन और क्षेत्र सीमाओं में परिवर्तन या नाम में परिवर्तन, व्यक्तियों को स्वेच्छा से एक विदेशी राज्य की नागरिकता प्राप्त करने का करना नागरिक नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो हमारी बताई जाती हैं ये किसमें बताई जाती हैं? अनुच्छेद एक से लेकर के तीन में बताई गई हैं। फिर वहीं आगे देखें तो क्या है कि नियम लोकसभा में व्यापार की प्रक्रिया और आचरण का नियम संसद के समक्ष औपचारिक प्रस्ताव को शामिल नहीं करता है, इसलिए इस नियम के तहत मामले पर चर्चा के बाद कोई मतदान नहीं हो सकता है। ये जो है कौन सा नियम बताता है? तो नियम एक सौ तिरानवे जो है इसमें ये चीज़ बताई गई है कि लोकसभा में व्यापार की प्रक्रिया और आचरण का नियम संसद के समक्ष औपचारिक प्रस्ताव को शामिल नहीं करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये लिंक दी गई है जो हमारी जो है पीछे की और क्लासेस हैं उनकी लिंक है, आप यहाँ पर क्लिक करके जो है जा सकते हैं पीछे। फिर देखिए अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन बताता है वोटिंग ऑफ डिवीजन यानी कि बंटवारे के लिए वोट बताता है। उसी तरह एक सौ छियासी बताता है एडमिस मतलब एडमिसिबिलिटी ऑफ मोशन, और वहीं एक सौ उनचास बताता है procedure of concept consequent on disposal of amendments by council, और एक सौ तिरानवे बताता है नोटिंग फॉर रेजिंग डिस्कशन। ठीक, आगे देखिए भारतीय संसद के संदर्भ में शून्यकाल क्या है? तो शून्यकाल देखिए जब संसद में जो है सत्र चलता रहता है तो उसमें जो प्रश्नकाल होता है, प्रश्नकाल के तुरंत बाद का जो समय होता है उसे शून्यकाल कहते हैं। ठीक, आगे, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस पर अंतिम निर्णय कौन लेता है? तो जब कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका अंतिम निर्णय अध्यक्ष करता है। जो लोकसभा अध्यक्ष होगा वो यह निर्णय करेगा कि कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं। देखिए अनुच्छेद 110 क्या बताता है कि money bill can be only be present in Lok Sabha and not Rajya Sabha. मतलब जो, जो हमारा वित्त विधेयक होता है ये लोकसभा में प्रस्तुत होता है, ये राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं हो सकता। उसके बाद the decision of whether a bill is a money bill और not is taken by speaker of Lok Sabha and is presented in house the prior permission to president of India. मतलब कोई विधेयक जो है वो वित्त विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्णय लोकसभा स्पीकर यानी कि लोकसभा का अध्यक्ष करता है और यह जो है permission to president of India और भारत के राष्ट्रपति की अनुमति लेकर के की जाती है। वहीं देखें तो Rajya Sabha has limited power regarding to money bill and there is no provision to of joint sitting for money bills. मतलब कि राज्यसभा के पास जो है एक निश्चित शक्ति है मनी बिल के लिए और इसको जो है संयुक्त बैठक में डिस्कस नहीं किया जा सकता। ठीक, नमस्कार दोस्तों, फिर ये रही हमारी सीरीज और ये सीरीज हमारी लगातार जो है चलती रहेगी। 200 क्वेश्चन की सीरीज है और जितने भी आज तक के प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो चाहे सी ए जी एल के हों, CHSL के हों या अन्य कंपटीशन के हों, तो सारी चीज़ें आपको इसमें समाहित मिलेंगी। और फिजिक्स और स्टैटिक जी के का दोनों पार्ट हमारा जो है बड़ा है, आप प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं। और मैं आशा करता हूं कि आप ये सीरीज जो मैं स्टार्ट किया हूं ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी। धन्यवाद। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए।